कि देखिए आज यह मेरे पास क्राउन कंपनी का लेडी 40 इंच का आया है जिसका मोडल नमबर आप वीडियो में देख रहे हैं कि मैं इसको आउन करके दिखाता हूं आपको इसमें क्या प्रॉब्लम आई है मैंने इसको फैने सी खूल लिया है देखिए अब मैं आपको इसे ओन करके दिखाता हूं इसकी स्क्रीन में किस तरह का फालते है इसकी स्क्रीन देखिए यह देखे मैंने इसको ओन कर दिया है अब आप इसकी स्क्रीन देखिए इस टाइप की इसकी स्क्रीन का फाल दिखाई दे रहा है अब मैं आपको इसके DC2 DCIC के वोल्टेज चेकर के लिखाता हूं आपका टाइम खराब ना हूँ इसलिए मैंने इसे पहले ही खोल कर रख लिया था इसकी मुल्टी मीटर इसको ग्राउंड पर लगा दिया है मैंने इसको ग्राउंड पर लगा दिया है मैंने यहां पर देखिए कार्ड से जो वोल्ट आते हैं यह देखिए 11.9 वोल्ट मीटर में आ रहे हैं इसके बाद हम चेक करते हैं वीजी एल वोल्टेज यह देखिए माइनस शिक्स वोल्ट आ रहे हैं इसके बाद हम चेक करते हैं वीजी एल वोल्टेज कि यहां पर वीजी इस पॉइंट है इसमें देखिए 28 वोल्ट आ रहे हैं इसका मतला हमारी डीजी टू डीजी आईसी काम कर रही है ठीक से प्रॉपरली लेकिन इसमें पिक्चर नहीं बन रही हैं तो दोस्तों मैंने इसको खोल कर देखा तो इसमें ध्यान से देखने पे म कि यह देखिए मैं आपको दिखाने की कोसिस करता हूं यह यहां पर कि कोफ बर्न है लेकिन यह साइड में होने की वेज़े से यहां पर सेविन वोल्ट आ रहे हैं जिससे की पिक्चर में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए तो मैंने इसकी साइड कॉफ कि वोल्टेज चेक करने के लिए इसका स्क्रीन को खोल लिया है मैं आपको दिखाता हूं साइड कोफ का नंबर क्या है और उसमें कितने कितने वोल्टेज आ रहे हैं और कौन सा वोल्ट मिसिंग है जिसकी वेज़े से फाल्ट आ रहा है कि वोल्टेज आ रहा है कि आप देख सकते हैं इसमें ब्लू स्क्रीन आ रही है कि मैं आपको इसकी साइड को उपके बॉल्टेज चेक करके दिखाता हूं आप देख सकते हैं इसकी को शाइड को कि यह मैंने यहां पर वायर जंपर लगाया है कि यह यहां पर वीजीय पॉइंट है यहां पर देखिए 3.3 वोल्ट आ रहे हैं जबकि यहां पर 28 वोल्ट आने चाहिए इसके उपर है वीजीय एल इसकी डाटा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि देखिए वीजीय सही आ रहे हैं माइनस 8.5 तो दोस्तों मैंने क्या क्या यहां पर वीजीय पॉल्ट आने की वैसे पिक्चर नहीं बन रही थी मैंने एक जमपर वायर लगा कर जो हमारे पैनल पर वीजीय एच वोल्ट आ रहे थे वहां से एक जमपर लगा कर आपको दिखाता हूँ कि पिक्चर बनी या नहीं बनी मुझे पहले ओफ करना होगा मैंने जमपर वीजीय वोल्ट में लगा लिया है अब मैं आपको इसको चला कर दिखाता हूँ और वीजीय एच के वोल्ट इज भी चेक करके दिखाता हूँ मैंने टीवी को ओन कर दिया है यह देखिए दोस्तों वीजीय वोल्ट आते ही इसमें पिक्चर बन गई है रास्टर आ गया है यह देखिए कि एवीडियो आपके लिए कैसा रहा आप कमेंट में बताइएगा इससे आपको काफी हैल्प मिलेगी कि एक बार में इसके पैनल और आपको दिखाता हूँ इसका पैनल का नम्मर क्या है वो भी आपको दिखाता हूँ कि आप कि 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 जाट इस चार परको पानल मिलें LC 390T A2A 41 इंच के Crown के TV में लगा है ये इसकी DC2 DCIC 75 55 55 62 A दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत हैलफूल रहेगा आपको फाल्ट को निकालने के लिए काफी मदद मिलेगी थैंक्स पूर वाचिंग इस वीडियो